नमस्कार दोस्तों, सीटेट गुरु RADHESHYAM पांडे चैनल में आप सभी का स्वागत है। CTET पेपर 1 में एक पार्ट होता है ईवीएस का, जिसमें आपको 30 क्वेश्चन आता है। अगर देखिए एनसीईआरटी के किताब से, ये पांचवा क्लास का किताब है, चौ-, तीसरा, चौथा और पांचवा क्लास के किताब को आप पढ़ जाइएगा, पढ़ कर जाइएगा, उसको अच्छा से कर जाइएगा, अच्छा से यानी कि उसको मार्क कर कर, मार्क कर कर सब बातों को समझ जाइएगा, तो आपका 20 प्लस नंबर एकदम निश्चित है। और सबसे आसान सीटेट में सबसे आसान अगर कोई पाठ है तो ईवीएस ही है। इसमें आप ज़्यादा मेहनत कीजिएगा तो 25 प्लस भी आ सकता है। डायरेक्ट इसमें क्वेश्चन पूछता है, ज़्यादा इधर उधर से नहीं घुमाता है। तो चलिए देखिए कैसे पढ़ना है। यहाँ जो दिया रहता है शिक्षक के लिए भी, देखिए अमुक जो रहता है, अमुक, अमुक, अमुक जो रहता है उसको शुरू से ही पढ़ना है। देखिए यहाँ दे रहे हैं, हम हाईलाइट किए हैं, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 सुझाती है कि बच्चों के स्कूली जीवन को बाहर के जीवन से जोड़ा जाना चाहिए। ये देखिए सीटेट में क्वेश्चन आता है, बच्चों के स्कूली जीवन को बाहर के जीवन से जोड़ा जाना चाहिए। फिर देखिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में वर्णित बाल केंद्रित व्यवस्था की दिशा में काफ़ी दूर तक ले जाए। इस तरह आप लोग पढ़िए तो हाईलाइट करके पढ़िए, हाईलाइट करके पढ़िएगा तो ज़्यादा कारगर होता है और याद भी रहता है। कभी ज़रूरत पड़े तो आप लोग देख भी सकते हैं। देखिए यहाँ से पढ़िए, कह रहा है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 पर्या-, पर्यावरण अध्ययन को कक्षा 3-5 तक एक विषय के रूप में देखती है। यह विषय विज्ञान, सामाजिक अध्ययन एवं पर्यावरण से जुड़ी अवधारणाओं। देखिए यहाँ विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, पर्यावरण अध्ययन क्वेश्चन में पूछ देता है कि कौन कौन समाहित होता है पर्या ईवीएस में कौन कौन समाहित होता है विषय, तो विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण अध्ययन से जुड़ी अवधारणाओं और मुद्दों को समेकित रूप से देखता है। कक्षा 1 और 2 में यह विषय नहीं है। देखिए यहाँ ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, कक्षा 1 और 2 में पर्यावरण का किताब पाठ्यपुस्तक नहीं होता है, परंतु इससे जुड़े भा-, मुद्दों को भाषा और गणित के माध्यम से प-, बताया जाता है। ये क्वेश्चन बार बार आता है। अतः कक्षा 1 और 2 में इसकी कोई पाठ्यपुस्तक नहीं है। देखिए यह पाठ्यपुस्तक बाल केंद्रित है, जिसमें बच्चों को स्वयं खोजकर पता करने के अवसर मिले और वे रटने की मजबूरी से बचे। रटना निगेटिव वर्ड है, रटना नहीं चाहिए, ये कह रहा है पर्यावरण अध्ययन के एनसीएफ 2005 और जो भी नीति आया वो सब कह रहा है कि रटना निगेटिव है, रट, बच्चों को रटा कर नहीं पढ़ा सकते हैं।
चलिए, अपने विचार पर उत्सुक करें और देखिए, यहाँ पुस्तक की भाषा औपचारिक नहीं है, बल्कि बच्चों की बोल चाल की भाषा है, ये भी एकदम महत्वपूर्ण है। पाठ्य पुस्तक को ज्ञान का एकमात्र स्रोत न माना जाए, बल्कि बच्चों को स्वयं ज्ञान रचने में यह में वह एक सहायक भूमिका निभाए, ताकि वे अपने आसपास के लोगों से, परिवेश से, समाचार पत्रों से भी सीख सके। देखिए, हमारा मुख्य काम क्या था आज कि हम थीम के बारे में बताना, ये सब आपको बता दिए, लेकिन मुख्य हमारा विषय है थीम। आज हम सोच रहे हैं कि आप लोग को थीम, इससे एक क्वेश्चन जरूर रहता है। तीस क्वेश्चन में एक क्वेश्चन एकदम निश्चित है कि आपको इधर उधर से घुमा कर, लेकिन रहेगा इसी पर। तो देखिए, नए पाठ्यक्रम में इस विषय को छह थीमों में बांटा गया है। छह थीम में बांटा गया वे हैं। पहला थीम है परिवार एवं मित्र, दूसरा भोजन, तीसरा पानी, चौथा आवास, पांचवा यात्रा और छठवां हम चीज कैसे बने। छह नंबर है हम चीज जे कैसे बनाते हैं। देखिए, इसको आप याद कैसे कीजिएगा। याद करने के लिए पहले दिमाग में बनाइए इसके कहानी के माध्यम से। मान लीजिए आप शहर में रह रहे हैं तो आपका परिवार और मित्र के लोग आए। एक नंबर क्या हुआ, परिवार एवं मित्र के लोग आए तो आप क्या किए, दो नंबर में भोजन कराए, तीन नंबर में पानी दिए, चौथा नंबर आवास यानी अपने घर में रखे, फिर शाम को यात्रा पर घुमाने के लिए ले गए, फिर उधर से लौट कर आए तो हम चीज़ें कुछ बनाकर खिलाए। देखिए छः नंबर चीज़ें कुछ बनाकर खिलाए, याद करिए। एक नंबर है कि आप कहीं शहर में रह रहे हैं तो परिवार और मित्र के लोग आए, एक नंबर। दो नंबर उसको भोजन आप कराए, पानी पिलाए, आवास में अपने आवास जो रह रहे हैं वहाँ पर रखे। पाँच नंबर उनको घुमाने के लिए ले गए यात्रा पर, और छः नंबर उधर से घुमा कर लाए तो हम चीज़ें कैसे बनाकर कुछ खिलाएं। इस तरह आप लोग छः छः थीम को याद कर सकते हैं। अब देखिए, एक थीम है परिवार और मित्र, इसके चार उप थीम हैं, आपसी संबंध, काम और खेल, जानवर और पौधे। तो इसको कैसे याद कीजिएगा। देखिए, परिवार और मित्र में आप आपसी सहमति से मिलकर रहिएगा तो काम करने में, खेलने में मन लगेगा। जानवर भी पोस सकते हैं, पौधे भी लगा सकते हैं। परिवार में आपसी संबंध सही रहेगा, काम और खेल में मन लगेगा, जानवर भी देख रेख कर सकते हैं, जानवर भी पाल सकते हैं, पौधा भी लगा सकते हैं। इस प्रकार आप लोग इस कहानी के माध्यम से इसको याद कर लीजिए, एक जरूर आता है। धन्यवाद।